नमस्कार, आप देख रहे हैं चंबल प्रभा। मैं हूं आपके साथ अंशु शर्मा और रुक करते हैं कुछ खास खबरों की तरफ।
एनडीए में चयनित अजय गुर्जर का पोसवाल हाउस बाड़ी रोड धौलपुर में गुर्जर कर्मचारी अधिकारी कल्याण परिषद द्वारा जोरदार स्वागत किया गया। जिला अध्यक्ष मनोज पोसवाल ने बताया कि यदि सकारात्मक सोच के साथ मन लगाकर कड़ी मेहनत की जाए तो सफलता अवश्य मिलती है। सचिव रोहित गुर्जर मानपुर ने एनडीए में चयनित अजय गुर्जर को मिठाई खिलाकर सभी आगंतुकों का अभिनंदन किया। अजय गुर्जर ने हमेशा अपने परिवार की स्थिति को समझकर कड़ी मेहनत की और एनडीए में चयनित होने का सपना साकार किया। अजय कुमार गुर्जर ने कहा कि यदि लक्ष्य निर्धारित कर पूर्ण ईमानदारी से मेहनत की जाए तो हमें सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। मुझे अपने छोटे भाइयों से यही कहना है। कार्यक्रम में जी कैप अध्यक्ष मनोज पोसवाल, अखय सिंह, अजय सिंह गुर्जर, हेमाचल किशन सिंह ठेकेदार आदि मौजूद रहे।
नमस्कार सभी को मेरी तरफ से। मेरा नाम है अजय सिंह गुर्जर और मैं सैनिक स्कूल रीवा में 2013 में सिक्स क्लास में गया और वहीं से मेरी सारी एजुकेशन पूरी हुई। और जो फोर्सेस की तरफ जो मेरा रुझाव है, जो मेरा मोटिवेशन है, वो बेसिकली वहीं से आया। And even from my family, मेरा भाई भी एयरफोर्स में, मेरे मामा भी एयरफोर्स में, तो मेरी फैमिली भी काफ़ी सपोर्टिव रही। मेरे पापा फार्मर होते हुए भी उन्होंने कभी भी किसी चीज़ की मुझे कमी नहीं होने दी। और जितना भी मेरा गुर्जर समाज है और सभी लोग हैं, उन्होंने काफ़ी मोटिवेट किया। और N D A one forty seven course के लिए I was selected and I was rank three hundred three one zero in the rank in the merit. और अभी मैं कोर्स के लिए अभी जा रहा हूँ, सात फरवरी से मेरी ज्वाइनिंग है। और, और thank you everyone for motivating me throughout my journey.
Basant Panchami के शुभ अवसर पर पीताम्बरा भक्त मंडल द्वारा आज बसंत उत्सव मनाया गया। घंटा घर पर स्थित माता मंदिर पर पीताम्बरा भक्त मंडल धौलपुर द्वारा आज बसंत उत्सव मनाया गया, जिसमें सभी भक्तजनों द्वारा सरस्वती मैया के चित्र पर दीप जलाकर माल्यार्पण कर भोग प्रसादी लगाकर कार्यक्रम विधि विधान पूर्वक बनाया गया। मैया की आरती की गई और प्रसादी वितरण किया गया। इस अवसर पर भक्त मंडल के राज बहादुर सिसोदिया ने कहा कि बसंत उत्सव खुशहाली का प्रतीक है। आज के दिन मां सरस्वती विद्या की देवी के पूजन का विशेष महत्व है। इस अवसर पर पीताम्बरा भक्त मंडल के इस अवसर पर चंद्रकांत सक्सेना, अश्विनी श्रीवास्तव, राजकुमार शर्मा, लोकेंद्र सिंह, पवन गोयल, राजेश कुलश्रेष्ठ, डॉक्टर विनोद मुकेश सक्सेना ने कार्यक्रम का संचालन किया। जिला अस्पताल के प्रसूति वार्ड में प्रसूता की मौत होने से परिजनों ने चिकित्सकों पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए हंगामा खड़ा कर दिया। कड़ी मशक्कत के बाद मामला शांत हुआ। मृतक प्रसूता के परिजन चिकित्सकों के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक धौलपुर के गडरपुरा मोहल्ला निवासी 24 वर्षीय साकरिया पत्नी मंगलिया को गुरुवार देर रात प्रसव पीड़ा होने पर परिजनों ने जिला अस्पताल के प्रसूति वार्ड में भर्ती कराया था। बीती रात प्रसूता की सकुशल डिलीवरी भी हो गई। परिजनों के मुताबिक प्रसूता का हीमोग्लोबिन से लेकर अन्य जांच करे सही था।
लेकिन शनिवार दोपहर के बाद प्रसूता की तबीयत अचानक बिगड़ने लगी। तबीयत ज्यादा खराब होने पर प्रसूता की बाद में मौत हो गई। प्रसूता की मौत हो जाने से परिजनों में हाहाकार मच गया। परिजनों ने जिला अस्पताल पर हंगामा खड़ा कर दिया। मामले को बढ़ता देख चिकित्सा विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंच गए, जिन्होंने कार्रवाई का आश्वासन देकर मामला शांत कराया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में बाड़ी के पूर्व विधायक एवं भाजपा नेता जसवंत सिंह गुर्जर ने छपरौली विधानसभा में भाजपा के पक्ष में चुनाव प्रचार किया तथा सहेंद्र सिंह रमाला को विजयी बनाने की अपील की। भाजपा संगठन की ओर से जसवंत सिंह गुर्जर को खेरागढ़ एवं बागपत के छपरौली की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जहां दर्जनों गांवों में मतदाताओं से घर घर जाकर भाजपा प्रत्याशी के लिए समर्थन मांगा गया। इस अवसर पर पूर्व विधायक गुर्जर ने कहा, उत्तर प्रदेश ने भारत के मानचित्र पर एक विशेष मुकाम हासिल किया है, जिसका श्रेय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जाता है। आजादी के बाद इन दिनों उत्तर प्रदेश में विकास की एक नई इबादत रखी है। छपरौली की ग्राम पंचायत ईसोपुर, टील एवं बोड़ा में राजेंद्र प्रधान, विकी प्रधान, सुरेश प्रधान, धर्मवीर सिंह, अविनाश शर्मा, रजनीश तिवारी, अर्जुन कुशवाहा सहित बड़ी संख्या में भाजपा नेता शामिल थे।
ये बोड़ा गांव है और यहाँ परंपरागत लोकसभा की ये सीट भी विपक्ष में रही है और हमेशा से यहाँ बागपत में चौधरी चरण सिंह का दबदबा रहा है। पहली बार हम देख रहे हैं कि गुर्जर समाज में बहुत जोरदार इस समय उत्साह है और एक एक व्यक्ति से आके हम यहाँ मिले हैं। एक एक व्यक्ति ने और पूरे समाज ने एक जाजम पर बैठ के सारे मतों को भुला के ये निर्णय लिया है कि आप इतनी दूर से चल के आए हैं, आपके स्वागत में निश्चित तौर पे आपको भेंट भी देंगे, आप रिश्तेदार हैं और आपको वोट भी देंगे। और मेरे को तो इतना बड़ा स्वागत बाड़ी में भी नहीं हुआ जितना स्वागत मेरा यहाँ हो रहा है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ का पंद्रह सोलह हजार जो भी मतदाता है, एक एक गांव में जाके हम घूम रहे हैं, भयंकर स्वागत हो रहा है और एक एक बच्चा गुर्जर का या भारतीय जनता पार्टी को वोट देगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
सरमथुरा कस्बे के बाहरा खंबा वाले हनुमान जी के सरस्वती मंदिर बड़े ही हर्षोल्लास के साथ बसंत पंचमी महोत्सव के उपलक्ष्य में सरस्वती पूजन का आयोजन किया गया। पूजा अर्चना के दौरान हवन का आयोजन हुआ, जिसमें समस्त अग्रवाल महिला मंडल की महिला मौजूद रही। साथ ही अग्रवाल समाज की जिला अध्यक्ष रीता गोयल ने बताया कि सरस्वती माता विद्या की देवी है, यह देवी हमें सद्बुद्धि देती है। इस दिन पीले वस्त्र धारण कर सभी लोग पूजा अर्चना करते हैं। सरस्वती माता धरती पर अपना नया रूप लेती है। आज के दिन पीली वस्तुओं का सबसे ज्यादा उपयोग करना चाहिए। इस दौरान जिलाध्यक्ष रीता गोयल, सरमथुरा महिला मंडल अध्यक्ष सपना गोयल व समस्त महिलागण व विपिन जिंदल, शिवम दीवान मौजूद रहे।
कार्यक्रम को लेकर आप क्या क्या कहना चाहोगे?
गोयल, धौलपुर जिला अध्यक्ष महिला मोर्चा की अध्यक्ष हूँ। आज बसंत पंचमी का दिन है। प्रकृति अपने नए रूप का जन्म लेती है और नए नए फूल खिलते हैं। आज बसंत पंचमी को पीले वस्त्र धारण करके सभी विद्यार्थी अपनी सरस्वती माता का पूजा करते हैं। सभी माताओं ने अपने बच्चों को लेकर यहाँ हवन भी किया है और सरस्वती माता की पूजा की है सरमथुरा इकाई में। तो बहुत ही उल्लास है और सरस्वती माता हमें विद्या देती है, बुद्धि देती है और बुद्धि का प्रकाश सबके जीवन में फैले, मेरे यही सबको प्रार्थना है। धन्यवाद।
हाल ही में भारत सरकार द्वारा पेश आम बजट में करौली धौलपुर लोकसभा की धौलपुर गंगापुर सिटी रेल परियोजना के लिए आम बजट में बड़ी सौगात मिली है। बजट के अभाव में वर्षों से लंबित पड़ी धौलपुर सरमथुरा करौली गंगापुर सिटी रेल परियोजना के लिए स्थानीय सांसद द्वारा बजट आवंटन हेतु की गई मेहनत आखिरकार रंग ला ही गई। भारत सरकार के आम बजट में विभिन्न रेल परियोजनाओं को पूर्ण करने के लिए रेल मंत्रालय को आवंटित budget Dholpur सरमथुरा करौली गंगापुर city rail परियोजना को पूर्ण करने के लिए इस वित्तीय वर्ष 110 करोड़ का प्रावधान किया गया। रेल मंत्रालय को आवंटित बजट में उत्तर मध्य रेल प्रयागराज के विभिन्न रेल परियोजनाओं को मिले बजट में एक सौ चौवालीस दशमलव छह kilometre Dholpur Sarmathura Karauli Gangapur city rail line को 110 करोड़ रुपए आवंटित किए जाने से अब इस परियोजना को विकास के पंख लगेंगे। सांसद राजौरिया ने बताया, यह रेल परियोजना उनके क्षेत्र की अत्यंत महत्वपूर्ण रेल परियोजना है। इसके लिए वह लगातार प्रयासरत हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से हर बार हुई मुलाकात में सिर्फ एक ही मांग होती रही, मेरे संसदीय क्षेत्र की इस रेल परियोजना हेतु बजट आवंटन की, जिसे रेल मंत्री ने आज पूरा कर बहुत बड़ी सौगात दी है। इनका कहना है राघवेंद्र उपाध्याय, सदस्य रेल सलाहकार समिति उत्तर मध्य रेल प्रयागराज। हर जन प्रतिनिधि का अपना एक संकल्प होता है, उसकी अपनी आवाम के लिए कुछ ऐतिहासिक करने के लिए करौली धौलपुर लोकसभा क्षेत्र को रेल कनेक्टिविटी से जोड़ने का उनके ये प्रयास भागीरथी प्रयास हैं।
नमस्कार। धौलपुर सरमथुरा करौली गंगापुर सिटी की रेल लाइन की लंबे समय से धौलपुर और करौली की मांग थी। इस बजट में माननीय प्रधानमंत्री जी ने, माननीय रेल मंत्री जी ने इस रेल लाइन के लिए 110 करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है। इसके लिए मैं मेरे संसदीय क्षेत्र की जनता की ओर से उनका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं, बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। साथ में ही Rajasthan के मुख्यमंत्री जी से आग्रह करता हूं कि इस पैसे का उपयोग करने हेतु जल्द से जल्द भूमि की आवापसी का काम शुरू करें, जिससे कि जनता को रेल लाइन तुरंत मिल सके और उसका उपयोग ले सके। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबको बहुत बहुत बधाई।
धौलपुर में Rajasthan राज्य नर्सेज एसोसिएशन एकीकृत के ब्लॉक अध्यक्ष सुरेंद्र मीणा ने बताया कि आज प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर बरोली पर मां सरस्वती की वंदना की। इस अवसर पर बरोली पंचायत के सरपंच प्रतिनिधि रिंकू मीणा, डॉक्टर गौरव मीणा, बसेड़ी से आरबीएस के डॉक्टर अजय कुमार, बिंदु खां बाबू और वहां के समस्त स्टाफ उपस्थित रहा। बाड़ी नगर पालिका द्वारा संचालित पुराना थाना स्थित अस्थायी गौशाला में शनिवार को बसंत पंचमी के पावन पर्व पर राधा रानी की कृपा से प्रातःकाल में गौ माताओं का हल्दी चावल से पूजन किया गया। 11 दीपकों से आरती, गौ माताओं को 4 क्विंटल हरा चारा, 40 किलो गुड़, 11 किलो बूंदी के लड्डू खिलाए गए। पुष्प वर्षा की गई। करीब आधे घंटे तक भजन कीर्तन किए गए। बूंदी के लड्डू का प्रसाद लगाया गया और वितरण किया गया। आज विधायक खिलाड़ी लाल बैरवा ने कन्हैया पैलेस स्थित विधायक कार्यालय पर आज कार्यकर्ताओं से मुलाकात करते हुए जन सुनवाई की, जिसमें लोगों की समस्याओं को सुना और जल्द समस्याओं के समाधान हेतु लोगों को आश्वासन दिया। इसके बाद विधायक ने अभी हाल ही में आयुर्वेद भर्ती में चयन न होने से आत्महत्या करने वाले नकटपुरा गांव निवासी युवक नमो नारायण मीणा के घर जाकर शोक व्यक्त किया और परिवारजनों को हर संभव मदद का आश्वासन दिया। साथ ही विधायक ने पवेनी, भिंडीपुरा, बिजोली, सुरारी कला आदि गांव में जाकर के मृतकों के परिवारजनों के बीच शोक व्यक्त किया और परिवार को हर संभव मदद देने का आश्वासन दिया। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। ब्राह्मण समाज विकास जन कल्याण समिति जिला धौलपुर की जिला कार्यकारिणी की बैठक तीर्थराज मचकुंड पर आयोजित की गई, जिसमें मुख्य अतिथि एवं मुख्य चुनाव अधिकारी पूर्व जिला शिक्षा अधिकारी माता प्रसाद शर्मा रहे। शर्मा ने सर्वप्रथम ज्ञान की देवी मां शारदे के समक्ष दीप प्रज्वलित कर माल्यार्पण कर गांव, शहर एवं जिले में खुशी की कामना की गई। इसके उपरांत पूर्व में रहे कमेटी अध्यक्ष सुनहरी लाल शर्मा ने जिला कार्यकारिणी का विस्तार करने का प्रस्ताव रखा, जिसमें पूर्व जिला अध्यक्ष उपस्थित पदाधिकारियों से विचार विमर्श कर जिला कार्यकारिणी का विस्तार किया। कार्यकारिणी में शर्मा ने बताया कि आज के युग में युवा वर्ग ही गांव, शहर एवं जिले की सुध लेंगे। इस उपरांत कमेटी संरक्षक पूर्व जिला शिक्षा अधिकारी माता प्रसाद शर्मा को एवं कमेटी अध्यक्ष मीडिया प्रभारी सुखदेव काकोलिया को महासचिव ज्ञान प्रकाश मांगरोल को महामंत्री रामू दुबे को उपाध्यक्ष छोटू मीणा को कोषाध्यक्ष विजय शर्मा को कानून मंत्री सुनील पचौरी हुसैनपुर को सलाहकार हरिओम शर्मा शेरगढ़ को संगठन मंत्री राहुल गुजर को एवं प्रचार मंत्री संजय शर्मा सेना को एवं प्रवक्ता पीयूष शर्मा कुम्हेरी को बनाया गया। वर्तमान जिला अध्यक्ष एवं मीडिया प्रभारी सुखदेव काकोलिया ने कहा कि कार्यकर्ता पार्टी की रीढ़ की हड्डी के समान होता है।
इस अवसर पर महामंत्री रामू दुबे ने कहा कि संगठन आने वाले दिनों में मजबूत सामाजिक शक्ति के रूप में उभरेगा। हम सब मिलकर नई टीम के साथ समाज को नई दिशा देने का काम करेंगे एवं जो जिम्मेदारी सौंपी गई है उसे पूर्ण निष्ठा से निभाएंगे। अंत में लड्डू मिष्ठान का वितरण किया गया। इस मौके पर युवराज हेमंत हनुमान दास एवं समाज सेवी अनिल भारद्वाज, समाज सेवी बद्री प्रसाद शर्मा, ईश्वर प्रसाद शर्मा, पंडित लोकेश शास्त्री, पंडित दिनेश स्वामी, तरुण डडोतिया, बबलू यादव, वरिष्ठ अध्यापक नीरज काकोलिया, हरिबाबू शर्मा, पार्षद यश तिवारी, रामानुज शर्मा आदि लोग मास्क सहित मौजूद रहे। अंत में पंडित राघवेंद्र शास्त्री ने सभी का आभार व्यक्त किया।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।